राज्यसभा चुनाव में जीत दर्ज कर बीजेपी और निर्दलीय दोनों उम्मीदवार राज्यसभा में पहुंच गए हैं, तो कांग्रेस को हार का सामना करना पड़ा है। इसी मसले पर haryana के पूर्व गृह राज्य मंत्री, एचएलपी सुप्रीमो और सिरसा विधायक गोपाल कांडा से खास बातचीत की हमारे सहयोगी अमित तिवारी ने। क्या कुछ कहा, आप भी सुनिए।
राज्यसभा चुनाव में कृष्ण पंवार और कार्तिकेय शर्मा को जीत मिली है, दोनों राज्यसभा में पहुंच गए हैं। सिरसा के विधायक हैं, हरियाणा लोकहित पार्टी के प्रमुख और पूर्व, पूर्व गृह राज्य मंत्री गोपाल कांडा लगातार सरकार के साथ रहे हैं। कल भी उन्होंने दोनों की जीत का दावा पहले ही कर दिया था। अपना वोट भी उन्होंने निश्चित रूप से कार्तिकों को दिया। हमारे साथ हैं गोपाल कांडा, उनसे जानते हैं कि किस प्रकार से वे आज के दिन दोनों नेता जो राज्यसभा में पहुंचे हैं उनको किस प्रकार से बधाई देते हैं। गोपाल जी, आप साथ रहे सरकार के, किस प्रकार से बधाई देंगे दोनों को?
जी। देखो, ऐसा है कि सभी ने पंवार साहब का और कार्तिकेय जी का जिन्होंने साथ दिया, haryana प्रदेश की तरफ से, सभी नेताओं की तरफ से, मैं दोनों भाइयों को, पंवार साहब को, कार्तिकेय जी को बहुत बहुत शुभकामनाएं और बधाई देता हूं और ये उम्मीद रखता हूं कि haryana के हितों के लिए वो केंद्र में जो भी haryana के हित की बात होगी उसको केंद्र में रखेंगे और काम करवाएंगे, ताकि हमें लगे कि हमारा वोट सार्थक हुआ, कि हमने बहुत अच्छे इंसान को वोट दिया जो haryana प्रदेश को प्रगति की ओर लेके जाएं। और ये सब एक मुख्यमंत्री जी की कारण, उनकी प्लानिंग के कारण ये दोनों जीत निश्चित हुई है। मैं उनको भी बहुत बहुत बधाई देता हूँ।
ढाई साल के अंतराल में अभी एक बड़ी कामयाबी राज्यसभा चुनाव में मिली है, मुख्यमंत्री जी को आप बधाई दे रहे हैं, तो क्या माना जाए haryana में विकास की रफ्तार को भी गति मिलेगी?
नहीं, बिल्कुल मिलेगी। और हरी, पूरे haryana में कोविड के बाद में जो उन्होंने एक प्रगति रैली, मतलब दस बारह जगह सिरसा में भी हुई और बहुत करोड़ों, सैकड़ों करोड़ों रुपए की जो अनाउंसमेंट की, काम शुरू किए, उन पर काम हो रहे हैं और विकास का पहिया बहुत तेज़ गति से दौड़ेगा, इसमें कोई शक नहीं है।
अभी अविश्वास प्रस्ताव के दौरान भी आप मजबूती के साथ सरकार के साथ डटे रहे, और भी कई ऐसे मौके आए जब आप बिल्कुल साथ थे। अब ये राज्यसभा चुनाव बड़ा आ, माहौल यहाँ टाइट था, एक एक वोट की बड़ी वैल्यू थी, आपने अपना वोट दिया, तो क्या लगता है कि सिरसा के विकास के लिए कितने गंभीरता से प्रयास आपकी तरफ से किए जा रहे हैं और क्या उन उधर से सकारात्मक मिल रहा है रुख?
देखो, ऐसा है कि जब आप किसी के साथ साथ देने का प्रॉमिस करते हैं तो फिर उसको निभाना चाहिए और अपनी ज़िंदगी का ये असूल है कि एक बार जिसको बोल दिया हम आपके साथ हैं तो साथ हैं। जब तक उधर से कुछ बात नहीं होती, हमारी तरफ से कुछ ऐसा नहीं होगा कि हम एक प्रॉमिस दे चुके पहले दिन से ही, तो मुख्यमंत्री जी के साथ हर जगह खड़े हैं। और मैंने तो पहले ही बोल दिया था कि जिसको मुख्यमंत्री जी बोलेंगे, जब साथ हैं हम, तो पूछने वाली बात ही नहीं है कि वोट कहाँ क्या, वो तो उसकी उनकी प्लानिंग के हिसाब से ही वोट जाएगा और ये सक्सेस हुआ। और रही बात सिरसा के विकास की, जो बातें रखी हैं, जो काम रखे हैं, उस दिन भी जो अनाउंसमेंटें हुई हैं और कुछ कामों के बारे में उन्होंने मुझे कहा था कि इस इलेक्शन के बाद में बैठ के मुझे बताना जो भी काम पेंडिंग है, तो मुझे पूरी उम्मीद है उन्होंने काम किए भी हैं सिरसा के बहुत से ऐसे जो पिछले पचास वर्षों में नहीं हुए और आगे भी होंगे, और सिरसा भी बहुत प्रगति की ओर जाएगा। और जो जो विकास के काम रुके हुए हैं या स्लो हैं, उनको तेज़ गति देने के लिए दोबारा मुख्यमंत्री जी के साथ बैठकर और बहुत जल्द तेज़ी से काम शुरू करवाएंगे।
कांग्रेस की अंतर्कलह की बड़ी चर्चाएं हैं, कुलदीप का निलंबन भी हो चुका है, तो क्या मानते हैं ये कांग्रेस के लिए आप क्या कहेंगे?
देखो, ये उनकी अंदरूनी बात है कि कुलदीप बिश्नोई जी जिन्होंने कह रहे क्रॉस वोटिंग किया, क्या किया, तो वो तो पहले ही कह रहे थे कि अंतरात्मा की आवाज़ पे वोट दूंगा, तो किसी का किसी से मन नहीं मिलता है, उनकी अंतरात्मा ये आवाज़ नहीं दे रही थी कि इनको वोट दिया जाए, तो उन्होंने दिया। अब पार्टी निकाले, क्या करे, कहाँ वो ज्वाइन होंगे, ये उनका अपना मन है।
कुलदीप बिश्नोई जी का कोई बयान नहीं आया, लेकिन एक ट्वीट पर जो लड़ाई चल रही है, ट्वीट किया उन्होंने कि सांप के फन कुचल दिए गए हैं, और उधर से अशोक तंवर ने कहा कि अजगर जिंदा है, आप क्या कहेंगे?
देखो, मैं इस बारे में ये सांप अजगर की <laughs> इन लड़ाइयों में मैं नहीं पड़ता। मैं तो मुख्यमंत्री जी को कहूँगा कि अब haryana के मुख्यमंत्री वो मनोहर लाल जी नहीं हैं जो सात साल पहले थे, अब एक तीर से कई शिकार करना वो जानते हैं। तो मैं उनको इस जीत की बहुत बहुत बधाई देता हूँ। Thank you. जय हिंद, जय haryana.
तो ये थे Gopal Kanda, और मुख्यमंत्री को जरूर ये कह रहे थे कि एक तीर से कई शिकार करने का हुनर जो है वो अब मुख्यमंत्री मनोहर लाल सीख चुके हैं। कैमरामैन विकास के साथ अमित तिवारी, Haryana News.
तो इसी खबर पर ज्यादा जानकारी के साथ मेरे सहयोगी सिरसा से अमित तिवारी जुड़ चुके हैं। अमित, Gopal Kanda ने दोनों उम्मीदवारों को, दोनों राज्यसभा जो सांसद बने उनको बधाई दी और साथ ही साथ में उन्होंने कहा कि ये सीएम मनोहर लाल की रणनीति की जीत है।
जी बिल्कुल अनु, अगर बात करें इस बयान के बड़े मायने हैं। दरअसल यह बयान कई मामलों में अलग-अलग अपनी बातें रखता है, अपना विचार रखता है। दरअसल साथ साथ तो बधाई दी गई है और उम्मीद जताई गई है कि निश्चित रूप से जो दोनों नवनिर्वाचित सदस्य हैं वो राज्यसभा में haryana के हितों की आवाज बुलंद करेंगे और साथ ही साथ मुख्यमंत्री मनोहर लाल की रणनीति की तारीफ भी Gopal Kanda की ओर से की गई है। और सिरसा विधायक के रूप में जब से उन्होंने सरकार को समर्थन दिया, कई ऐसे मौके आए जब वे सरकार के साथ डटे दिखाई दिए।
चाहे वो किसान आंदोलन की बात रही या फिर अविश्वास प्रस्ताव की बात रही, और अब ये राज्यसभा में उनका जो एक मजबूती के साथ स्टैंड लेना, सरकार के साथ रहना, ये कहीं ना कहीं एक इस बात को दर्शाता है कि वे जहां खड़े हैं वहां खड़े हैं और उन्होंने यह बात स्पष्ट भी कर दी है। और फिलहाल जो उन्होंने यही कहा है कि रही विकास की बात, तो इस राज्यसभा का चुनाव भी अब हो चुका है, दोनों सदस्य के निर्वाचन के बाद जो विकास की गति और तेज होगी, पहले से ही प्रगति रैलियों के माध्यम से सौगातें मिली है, अब और भी मिलेगी, उम्मीद भी जताई है। तो इस बयान के कई मायने हैं, बधाई भी दी गई, तारीफ भी की गई और साथ ही साथ यह भी कहा गया कि कुलदीप बिश्नोई ने अपनी अंतरात्मा की आवाज से वोट दिया, तो यह बातें भी उन्होंने अपने बयान के माध्यम से रखी हैं। जी
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया अमित तमाम जानकारी के लिए आपका।